इस वीडियो में आज हम स्कैनर्स के बारे में कुछ मज़ीद पढ़ेंगे, जिसके अंदर हम ये जानेंगे कि scanner जो है वो कितनी टाइप्स के होते हैं। इससे पहले हम पढ़ चुके हैं कि scanner जो है वो दरअसल होता क्या है और वो दरअसल काम किस तरह से करता है। तो scanner की आमतौर पे जो कॉमन टाइप्स हैं उसमें से तीन टाइप्स ये हैं। एक जिसे हम हैंड हेल्ड scanner कहते हैं, एक जिसे हम फ्लैट बेड scanner कहते हैं और एक जिसे हम ऑप्टिकल scanner कहते हैं। अब जिसमें हमारी पहली टाइप है हैंड हेल्ड scanner, इसे हम देखेंगे कि ये क्या होती है। इस तरह बारी बारी हम बाकी टाइप्स के बारे में भी जानेंगे। तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं जो हमारी पहली टाइप्स है हैंड हेल्ड scanner. जैसे कि आप इस पिक्चर में देख सकते हैं कि यहाँ पे एक छोटी सी डिवाइस आपको नज़र आ रही है जिसको आप आराम से अपने हाथ का इस्तेमाल करते हुए इस्तेमाल कर सकते हैं। ये दरअसल क्या होता है, ये दरअसल एक डॉक्यूमेंट scanner होता है और इसमें यह होता है कि आप, आप अपनी हाथ की मूवमेंट का इस्तेमाल करते हुए स्पेसिफिक टेक्स्ट को जो कि किसी भी बुक में लिखा हुआ है <laughs> या कोई इमेज है या कोई तस्वीर है, उसको आप यहाँ पे जो है वो टच करेंगे। उसके बाद यहाँ से ये एक लाइट एमिट होगी और लाइट क्या करेगी कि यहाँ से इसको रीड करेगी, रिफ्लेक्ट होके वापस जाएगी, वापस जाके ये scanner सिग्नल जो है भेजेगा कंप्यूटर को और कंप्यूटर जो है उस रिफ्लेक्टेड लाइट को आगे प्रोसेस करके रीड करेगा। तो इसके अंदर शर्त यह है कि आपने जो आपकी हैंड हेल्ड scanner है, scanner को आपने सरफेस के साथ टच करके रखना है और इसमें जो आपकी हाथ की मूवमेंट है ये काफ़ी स्टेडी मूवमेंट होनी चाहिए, यानी इसमें आपका हाथ जो है वो एक कांस्टेंट स्पीड के साथ स्कैन करे। अगर इसके अंदर आपकी मूवमेंट स्टेडी नहीं होगी तो फिर ये सही तरह से स्कैन नहीं कर सकेगा। तो ये काफ़ी एक थोड़ा सा मुश्किल प्रोसेस है, मुश्किल काम होता है इसको करना। हैंड हेल्ड scanner की दो टाइप्स होती हैं। हैंड हेल्ड scanner की एक टाइप जिसके अंदर हम अपने हाथ से इस डिवाइस का इस्तेमाल कर रहे हैं और इसके अंदर हम टेक्स्ट को या डॉक्यूमेंट को स्कैन कर रहे हैं। इसकी एक दूसरी टाइप होती है जिसको हम थ्री डी scanner कहते हैं। जैसा कि आप इस पिक्चर में देख सकते हैं, इस पिक्चर में यहाँ एक थ्री डी scanner दिखाया गया है। इस थ्री डी scanner में हम क्या करते हैं कि अपना जो थ्री डायमेंशनल फिजिकल ऑब्जेक्ट है वो हम यहाँ पे प्लेस कर देते हैं। उसके बाद क्या करता है कि हमारा जो ये scanner है ये क्या करता है कि ये थ्री डायमेंशनल जो हमारा ऑब्जेक्ट है इसका मॉडल क्रिएट करता है और ये कनेक्टेड है यहाँ पे हमारे कंप्यूटर या लैपटॉप के साथ। आप देख सकते हैं कि ये हमारा फिजिकल ऑब्जेक्ट है और उसका मॉडल जो है यहाँ पे आप स्क्रीन पे देख सकते हैं। और इस तरह के जो scanner होते हैं थ्री डी scanner, ये बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव होते हैं और आम तौर पे ये इस्तेमाल होते हैं इंडस्ट्रियल डिज़ाइन के लिए, या अगर आपने कहीं पे भी डिजिटल मैन्युफैक्चरिंग करनी हो, जैसे कि यहाँ पे डिजिटल मैन्युफैक्चरिंग हो रही है, एक ऑब्जेक्ट है, उसको हम थ्री यहाँ पे उसको कन्वर्ट कर रहे हैं, उसके बाद हम इसके ऊपर फर्दर प्रोसेसिंग करके इसके डिज़ाइन के अंदर तब्दीली लाएँगे। इसी तरह मेडिकल एप्लीकेशंस के लिए, यानी कि अगर आपने किसी भी मेडिकल ऑब्जेक्ट या किसी भी ह्यूमन बॉडी का कोई भी पार्ट है उसको आपने स्कैन करना है तो उसके लिए भी आप इस थ्री डी scanner का इस्तेमाल कर सकते हैं और उस फिज़िकल ऑब्जेक्ट का यानी किसी भी ह्यूमन पार्ट का जो जो मॉडल है वो कंप्यूटर स्क्रीन पे देखा जा सकेगा, उसको ज़्यादा बेहतर तरीके से डायग्नोज किया जा सकेगा। तो ये एक एग्जाम्पल थी इसकी थ्री डी scanner की। तो ये हमारे हैंड हेल्ड scanner हैं जिनको हम अपने हाथों से जो है वो आराम से कंट्रोल कर सकते हैं। उसके बाद scanner की जो अगली टाइप है वो कहलाती है flat bed scanner. Flat bed scanner ये वो scanner होते हैं जिस जो कि हम नॉर्मली अपने कंप्यूटर्स में इस्तेमाल करते हैं, ये हमारे कॉमन यूज़ में होते हैं और इसमें बिल्कुल सेंटर पे जैसे कि आप इस पिक्चर में देख सकते हैं कि यहाँ पे ग्लास पेन लगा हुआ है और यहाँ पे हम अपनी पिक्चर जिसको हमने स्कैन करना होता है उसको हम यहाँ पे प्लेस करते हैं और उसके बाद आप इसका जो ओपन जो इसका डेस्क है यहाँ पे उसको आप जैसे क्लोज करते हैं तो यहाँ पे एक मूविंग लैंप होता है जिसको हम मूविंग ऑप्टिकल अरे कहते हैं। ये क्या करता है कि शुरू से लेकर आखिर तक इस तमाम इमेज को स्कैन करता है, यानी लाइट भेजता है और लाइट रिफ्लेक्ट होती है और रिफ्लेक्ट होकर हमारे इस scanner के अंदर एक डिवाइस लगी होती है, इसको चार्ज कपल डिवाइस कहते हैं। चार्ज कपल डिवाइस जो है वो इस रिफ्लेक्टेड लाइट को रीड करती है और फिर उसको आगे प्रोसेस किया जाता है कंप्यूटर्स के ज़रिए। इसकी वर्किंग हम पढ़ चुके हैं, जो हमारे scanner की मेन वीडियो थी वहाँ पे हम पढ़ चुके हैं कि ये फ्लैट बेड scanner जो है वो किस तरह से काम करता है। यहाँ पे रिवीजन के लिए आप देख सकते हैं, जैसे कि मैंने आपसे कहा कि ये आपका ओरिजिनल ग्लास पेन है जहाँ पे आपने अपना इमेज जो है वो रखा हुआ है और यहाँ पे आपका जो मूविंग लैंप है जो यहाँ से इसकी मूवमेंट स्टार्ट होती है और यहाँ से ये लाइट जो है वो टकराती है हमारे पिक्चर से, रिफ्लेक्ट होके यहाँ एक मिरर लगा हुआ है, यहाँ से रिफ्लेक्ट होके ये फिर आगे लेंस में कन्वर्ज होती है और लेंस इसको आगे भेज देता है हमारी सीसीडी चार्ज कपल डिवाइस में और फिर जो है हमारा कंप्यूटर इसको आगे प्रोसेस करता है। और फिर यहाँ से एक जो हमारा चार्ज कपल डिवाइस है यहाँ से एक एनालॉग सिग्नल जो है वो जनरेट करता है और यहाँ पे एनालॉग डिजिटल कन्वर्ट जिसको हम एडीसी कहते हैं, ये क्या करता है कि हमारे इस एनालॉग सिग्नल को कन्वर्ट करता है बाइनरी फॉर्म में ताकि हमारा कंप्यूटर जो है उसको अंडरस्टैंड कर सके। तो ये इसकी एक ओवरऑल वर्किंग थी जो कि फ्लैट बेड scanner कहलाता है। अब बात करते हैं जो हमारी थर्ड टाइप है जिसको हम ऑप्टिकल scanner कहते हैं। ये दरअसल क्या होता है, ये ऑप्टिकल scanner जैसे कि आप देख सकते हैं ये आमतौर पर इस्तेमाल होता है बार कोड रीडर में और ये इसके अंदर एक मोनोक्रोमेटिक यानी सिंगल कलर लाइट इस्तेमाल होती है, इसको हम ऑप्टिकल लाइट कहते हैं। और ये क्या करती है कि हमारे कोड को या किसी भी टेक्स्ट को रीड करती है। यहाँ से हमारी मोनोक्रोमेटिक लाइट जाती है, यहाँ टकरा के वापस आती है और फिर एक इमेज क्रिएट करती है जो कि एक <clears throat> उस इमेज की डिजिटाइजिंग फॉर्म होती है, यानी उस इमेज को हमने अब डिजिट्स में कन्वर्ट करना होता है। और उससे हमारे पास एक मैट्रिक्स का एक बिट मैट्रिक्स ऑफ बिट्स हासिल होते हैं। मैट्रिक्स इसे कहते हैं जिसमें हमारे पास रोज़ एंड कॉलम्स होते हैं। तो हमारा जो ओरिजिनल इमेज जो स्कैन होता है वो दरअसल कन्वर्ट हो जाता है एक मैट्रिक्स ऑफ बिट में, जिसको हम बिट मैप कहते हैं। इसके अंदर हर पॉइंट की एक ख़ास स्पेसिफिक वैल्यू होती है। जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं कि ये एक बिट मैप है जो कि उसने हमारे scanner ने एक बिट मैप क्रिएट किया है, जिसमें आप देख सकते हैं कि हर पिक्सल जो है वो ट्रांसलेट, जैसे ये एक पिक्सल है, ये ट्रांसलेट हो चुका है एक सिंगल बिट में, वन में या ज़ीरो में। और फिर आगे चल के हमारा जो प्रोग्राम, जो हमारी प्रोसेसिंग आईसी है, जो कि हमारा इंटीग्रेटेड सर्किट है, वो फिर इन बिट्स को प्रोसेस करता है। तो इस तरह से हमारा जो ऑप्टिकल scanner है ये काम करता है। तो इस वीडियो में आज हमने सीखा कि डिफरेंट टाइप्स ऑफ scanner जो हैं वो हम इस्तेमाल करते हैं अपनी डेली लाइफ में, वो दरअसल क्या है, जिसके अंदर हमने flat bed scanner, optical scanner और थ्री डी scanner और हैंड हेल्ड scanner, जिसको हम डॉक्यूमेंट scanner भी कहते हैं, इसके बारे में आज हमने इन डिटेल पढ़ा।